पापड़ बनाने का इतना आसान तरीका आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। और ये जो पापड़ हैं सूजी से बनते हैं और केवल पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाते हैं और इनको आप एक साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि इन पापड़ को अपने छोटे बच्चों को भी खिला सकते हैं क्योंकि पापड़ बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो चलिए साथ में मिलके आज के स्पेशल सूजी के पापड़ को बनाना हम लोग शुरू कर लेते हैं। पापड़ बनाने से पहले हम यहाँ पर थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर एक पॉलीथिन ली है और ये जो पॉलीथिन है थोड़े बड़े साइज़ की है, इसको हमें तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। ग्रीस करने की वजह से जब पापड़ सूखेगा तो सूखने इसके बाद पापड़ बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएगा। पॉलीथिन को ग्रीस करने के बाद गैस पे रखा है मैंने एक बड़े साइज़ का ये पतीला और अब इसमें डाल दूँगी मैं दो चम्मच तेल। आप कोई भी खाने वाले तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच जीरा। जीरे को हल्का सा भून लेते हैं। जीरा यहाँ पर हमारा भुन चुका है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो इसमें डाला है मैंने पूरा एक लीटर पानी। और कप के हिसाब से देखेंगे तो ये पूरा पाँच कप पानी मैंने इस्तेमाल किया है। साथ ही साथ डाला है मैंने एक चौथाई चम्मच नमक, एक चम्मच चिली फ्लेक्स। आप चिली फ्लेक्स की जगह लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद पानी को हम उबलने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर मैंने फ्लेम हाई रखी है। हाई फ्लेम पे ही पानी को हम अच्छे से उबालेंगे। जैसे ही पानी उबल जाएगा तो उबलते हुए पानी में हम डालेंगे सूजी। तो सूजी डालते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि चम्मच से पानी को ऐसे हिलाते रहें और सूजी को डालते जाएँ। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो सूजी में गुठलियाँ पड़ जाएँगी। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि पानी को हिलाते रहना है और सूजी को डालते जाना है। ये डाल दी है मैंने पूरी एक कप बारीक वाली सूजी। सूजी डालने के बाद अब हमें इसको अच्छे से पकाना है। तो इसको पकने में लगभग चार से पाँच मिनट लगता है। तो हम लगातार चलाएँगे और चलाते हुए अच्छे से इसको गाढ़ा करेंगे और पकाएँगे। पाँच मिनट बाद यहाँ पर हमारा जो सूजी का पापड़ है उसका खींच बनके तैयार हो गया है। अच्छे से ये गाढ़ा हो गया है। तो इसको मैं पहले थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी, उसके बाद इसके पापड़ बनाऊँगी। सूजी का खींच हमारा ठंडा हो गया है, पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है, ये हल्का ठंडा हुआ है। तो ग्रीस की हुई पॉलीथिन में हमें ऐसे चम्मच की मदद से गोल गोल पापड़ की डिज़ाइन तैयार कर लेनी है। तो इसी तरीके से हमें पूरी पॉलीथिन के ऊपर पापड़ को फैला देना है।
पापड़ को फैलाने के बाद अब इनको रख दूँगी मैं दो से तीन दिन के लिए धूप में सूखने के लिए। तीन दिन में ये पापड़ सूख के तैयार हो जाता है। यहाँ पर तीन दिन हो गए हैं, पापड़ हमारा अच्छे से सूख गया है। ये देखिए कितना बढ़िया बना है, टेक्सचर भी एकदम परफेक्ट आया है। तो चलिए पापड़ को हम तल के देख लेते हैं। तलने के लिए किया है मैंने तेल अच्छे से गरम। गरम गरम तेल में हमें पापड़ को डालना है और चम्मच की मदद से या झरिए की मदद से दबाते हुए इसको तल लेना है। ये देखिए पापड़ यहाँ पर कितने अच्छे से फूल गया है, एकदम परफेक्ट सूजी का पापड़ हुआ है बनके तैयार। तो आप भी मेरे बताए हुए तरीके से जल्दी से इन पापड़ को ज़रूर ट्राई करें। आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताएँ। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।